Hi, welcome to P L P advisory services. My name is Anil Verma और आज मैं लेके आया हूँ birla navya की लोकेशन पर, जो कि लोकेटेड है sector sixty three A golf course extension road of Gurgaon. If we talk about the land parcel of Birla Navya, it is spread over forty seven acres of land which is distributed further into five pockets, जिसमें से कि Birla Estate ने दो हज़ार बीस में तीन पॉकेट्स अमोदा वन, अमोदा टू और दृशा को लॉन्च किया था। जो आज हम बात कर रहे हैं वो बात कर रहे हैं दृशा के अंदर बचे हुए ग्यारह प्लॉट्स, जिस पर के Birla Estate ने लॉन्च किए हैं चौवालीस three B H K floors. इन फ्लोर्स का काफ़ी टाइम से रेरा का वेट हो रहा था, लेकिन फाइनली वो रेरा रिसीव हो चुका है और डेवलपर ने फुल फ्लेज में उन फ्लोर्स को सेल आउट करना स्टार्ट कर दिया है। तो आज हम बात करेंगे उन्हीं फ्लोर्स के जो कि दिशा पॉकेट के अंदर फॉल करते हैं, उनके बारे में मैं बताऊंगा कि कैसी लोकेशन है, किस तरह की स्पेसिफिकेशंस है। उसके बाद मैं आपको ले जाऊंगा सैम्पल अपार्टमेंट में, जहां पर मैं आपको दिखाऊंगा बेसमेंट, उसके बाद sample apartment three B H K का, और उसके बाद मैं आपको एक ब्यूटीफुल टेरेस गार्डन भी दिखाऊंगा जो कि आ, मिलता है टॉप फ्लोर ओनर को। So let's start this video. So अभी मैं खड़ा हूँ दृशा की साइट पर। आ, ये आप जो देख रहे हो ये दृशा की साइट है जो कि टोटल फोर एकर्स में फैली हुई है। टोटल नंबर्स ऑफ प्लॉट यहाँ पे थर्टी है, जिसमें कि आपको एक सौ बीस फ्लोर मिलते हैं। इसमें से पहले ही दृशा वन जो कि अठारह प्लॉट्स थे आ, वो लॉन्च किए जा चुके हैं और वो इन्वेंट्री सारी सोल्ड आउट है। इसी पॉकेट में जो ग्यारह प्लॉट रिमेनिंग थे उस पर रेरा मिला है और उसमें अभी चौवालीस three B H K floors Birla estate बेच रहा है। फर्दर अगर दिशा पॉकेट की बात करें तो जो आपका सेल्स ऑफिस है वो भी दिशा पॉकेट के अंदर ही फॉल करता है और उसके साथ साथ ही जो आप मेरे पीछे स्ट्रक्चर देख रहे हो जो कि सैम्पल अपार्टमेंट जहां पे बना है, ये स्ट्रक्चर भी जो है आपका दिशा पॉकेट के ही अंदर आता है। अब बात करते हैं प्रोजेक्ट की स्पेसिफिकेशंस, फीचर और लोकेशन की। अगर बात करते हैं हम birla navya के फीचर्स की, तो इसमें आपको फुली गेटेड कम्युनिटी है और आपको फोर टीयर सिक्योरिटी सर्विसेज मिलती है। इसमें आपको कंट्रोल एक्सेस एंट्री और एग्जिट पॉइंट रहेंगे, जहां पर कि आपके ट्रेंड सिक्योरिटी गार्ड रहेंगे। इस टाउनशिप में आपको हर जगह पर सर्वेलियंस के लिए आपको सी सी टी वी कैमरास लगे मिलेंगे। आपको अपार्टमेंट के लिए वीडियो कॉलिंग की फैसिलिटी मिलती है, इंटरकॉम की फैसिलिटी मिलती है। आपके जो गेट्स है, मेन गेट्स है आपके अपार्टमेंट के, उसमें आपको डिजिटल लॉक की फैसिलिटी मिलती है। इस तरह से पूरी तरह से कोशिश की गई है Birla Estate द्वारा कि आपकी जो फैमिली है, जब आप इस टाउनशिप के अंदर रहते हैं तो उनको पूरी तरह से सेफ़ और सिक्योर फील करवाया जाए।
अब बात करते हैं फायर सेफ्टी की। तो birla navya के जो ये अपार्टमेंट्स हैं, हर अपार्टमेंट्स पे आपको फायर एक्सटिंग्विशर की सर्विसेज मिलती है। उसके साथ साथ ही आपको होज़ रील की सर्विस भी मिलती है। मैं आपको बता दूं कि जो होज़ रील होता है वो मेनली आपको हाई राइज अपार्टमेंट्स और हाई राइज कमर्शियल जो बिल्डिंग्स होती है उसमें ही प्रोवाइड किया जाता है। लेकिन to make you feel much safe and secure, Birla Navya इसमें भी आपको होज़ रील की बेनिफिट दे रहा है। इसके साथ साथ ही आपको हर प्लॉट के ओवरहेड पर आपको एक टैंक मिलता है, वाटर टैंक मिलता है, जो कि इमरजेंसी केसेस के लिए यूज़ किया जाता है। उसके साथ साथ ही आपके इंटरवल में सोसाइटी के अंदर कई जगहों पे आपको फायर हाइड्रेंट की सर्विसेज मिलती है। जैसे आज की डेट में आप देखते हैं कि एयर क्वालिटी बहुत ही ख़राब होती जा रही है मेट्रो सिटीज़ के अंदर, तो birla navya में Birla Estate ने इस बात का भी ध्यान रखा है कि जब आप इस टाउनशिप के अंदर रहोगे तो कहीं ना कहीं आपकी एयर क्वालिटी भी अच्छी होनी चाहिए। To maintain your air quality, oxygen rich plants को इस टाउनशिप में बहुत जगह पर लगाया जाएगा। आपके ग्रीन लैंडस्केप एरियाज़ होंगे और उसके साथ साथ ही आपको कई जगह पर एयर प्योरीफायर भी इंस्टॉल किए हुए मिलेंगे, जो कि इंश्योर करते हैं कि ऑक्सीजन की जो क्वालिटी है वो अच्छी रह सके। तो इसके बाद बात करते हैं चिल्ड्रन सेफ्टी की, क्योंकि children safety is a most concerning point for parents when they move into any township, चाहे वो लो राइज हो चाहे हाई राइज हो। तो इस बात का भी Birla Estate ने birla navya में पूरा पूरा ध्यान रखा है। आपके हर प्लॉट के बिल्कुल साथ में ही आपको चिल्ड्रन प्ले एरिया मिलते हैं, ताकि आपके जो बच्चे हैं वो आपके अपार्टमेंट से दूर ना जा सके और आप उन पे पूरी तरह से नज़र रख सको। फ्लोर की एंट्री देखोगे आप तो आपको रैंप वॉकिंग भी मिलती है, जिससे कि बेनिफिट क्या होता है कि जो बेबी स्ट्रॉलर होते हैं उनको भी आप इजीली बेबी को उस बेबी स्ट्रॉलर में ले जा सकते हो। उसके साथ साथ ही अगर आप इसकी बालकनी नोटिस करते हैं तो आपको इसमें वन पॉइंट वन मीटर हाई आपको टफन ग्लास के साथ आपको रेलिंग मिलती है, जो कि इंश्योर करती है कि आपके बच्चे सेफ अगर बालकनी में खेलते हैं तो उनकी सेफ्टी इंश्योर हो सके। सो, ये कुछ फीचर्स हैं। इसके साथ साथ भी बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं जो कि एक वीडियो में एक्सप्लेन करना बहुत मुश्किल है। जैसे इसके साथ साथ ही आपको इसमें एक वर्ल्ड क्लास क्लब हाउस की फैसिलिटी भी मिलती है, which is spread over one point five lakhs of square feet, which is fully loaded with all the world-class amenities that you can think of having in world-class township. So let me show you the sample apartment now. उसके बाद हम बात करेंगे लोकेशन की और जो भी चीज़ें बच गई है, जो इन नए फ्लोर्स में क्या प्राइसेस है, क्या स्पेसिफिकेशंस हैं और क्या क्या चीज़ें आपको मिलती है, उसके बारे में भी साथ में बात करेंगे। तो आइए सबसे पहले चलते हैं सैम्पल अपार्टमेंट की ओर।
So right now I am standing in front of the sample apartment which is spread over three hundred square yard of plot area. अगर इसमें स्ट्रक्चर की बात करें तो इसमें तीन सौ गज के दो प्लॉट को इकट्ठा करके उस पर कंस्ट्रक्शन की गई है, जिसकी वजह से आपको पर फ्लोर दो अपार्टमेंट्स मिलते हैं। एक आपको वाइड लिफ्ट लॉबी मिलती है और वाइड स्टेयर केस मिलते हैं to reach to your apartment. So इसके साथ साथ ही इसमें जो स्ट्रक्चर निकल के आता है वो है basement plus stilt plus four level of structure, जिसमें कि basement goes to the owner of first floor और जो रूफ है वो आपकी जाती है फोर्थ फ्लोर ओनर के पास। जो स्टिल्ट एरिया है वो आपको कार पार्किंग के लिए यूज़ किया जाता है। जो फर्स्ट फ्लोर ओनर है जो और फोर्थ फ्लोर ओनर है उनको तीन तीन कार पार्किंग्स मिलती है और जो मिडल फ्लोर ओनर्स हैं उनको यहाँ पर दो कार पार्क्स मिलती है। सो, ये है यहाँ पे एंट्री गेट जो कि आपका फुली सिक्योर्ड रहेगा। यहाँ पे आपके सिक्योरिटी गार्ड रहेंगे और कोई भी अगर आपसे मिलने आता है तो यहाँ पर आपकी वीडियो कॉल की फैसिलिटी है एंड you can ensure कि किसको अलाउ करना है किसे अलाउ नहीं करना है। तो ये कहीं ना कहीं आपकी सिक्योरिटी को ऐड ऑन करता है और उसको बढ़ाता है। तो एक बार मैं आपको अंदर ले चलता हूँ और आपको दिखाता हूँ वेटिंग लाउंज। सो ये मैं गेट के अंदर आ गया हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं आपके दोनों तरफ आपको लिफ्ट्स मिलती है आ, अपने अपार्टमेंट्स में जाने के लिए। बेनिफिट ये होता है कि अगर एक लिफ्ट ख़राब है तो आप दूसरी लिफ्ट का भी यूज़ कर सकते हैं। ये स्पेशली उन लोगों के लिए होता है जिनको कि प्रॉब्लम होती है चलने में और ख़ासकर ओल्ड एज भी लोगों के लिए ये बहुत ही अच्छा बेनिफिट मिलता है। और ये है आपका वाइड स्टेयर केस जो कि आगे जाके आपका दो हिस्सों में बंट जाता है और आपको अपना प्राइवेट स्टेयर केस मिलता है अपने अपार्टमेंट्स में जाने के लिए। और जो ये डाउन स्टेयर्स आप देख रहे हो, these goes to the basement, जो कि बहुत ही ब्यूटीफुली डिज़ाइन किया गया है विद the sunken court. एक बार बेसमेंट को दिखाते हैं and you will feel that what kind of luxury they are providing in their basement, जहाँ की आपको बेसमेंट फील बेसमेंट जैसी होती ही नहीं है। तो आइए एक बार बेसमेंट में चलते हैं। So right now I am standing in the basement area. यहाँ पर आ, आप स्टेयर केस से भी आ सकते हो, साथ साथ ही आपका लिफ्ट्स भी है जहाँ जो कि यूज़ करके आप बेसमेंट में आ सकते हो। हर बेसमेंट में आपको दो एरियाज़ मिलते हैं क्योंकि पर फ्लोर आपके दो अपार्टमेंट्स हैं तो आपको दो बेसमेंट्स मिलती है। Let me take you inside the basement.
So this is a very beautifully designed basement area which goes to the floor owner of first floor. जैसा कि आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारी बेसमेंट है, बहुत ही ब्यूटीफुली डिज़ाइन की गई है। इसमें आपको एक बहुत ही डिसेंट एरिया निकल के आता है जिसको कि आप as a drawing room, as a guest room, जैसे भी आप इस बेसमेंट का यूज़ करना चाहे आप इस बेसमेंट को यूज़ कर सकते हैं। What is the best feature of this basement? That is sunken court, जो इसके बिल्कुल साथ में दिया हुआ है। उस संकन कोर्ट का क्या बेनिफिट है कि आपको एक काइंड ऑफ बालकनी मिल जाती है, एक टेरेस मिल जाता है जो कहीं ना कहीं आपको फील देता है कि आप बेसमेंट में नहीं किसी ग्राउंड फ्लोर पे या फर्स्ट फ्लोर पे ही बैठे हो। तो यहाँ पर आपको प्रॉपर सनलाइट मिलती है। मैं आपको एक बार संकन कोर्ट दिखाता हूँ और you will come to know कि मैं ऐसी बात क्यों कह रहा हूँ। तो आइए एक बार संकन कोर्ट देखते हैं। So this is the sunken court which is attached with this basement area. और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो प्रॉपर आपको सनलाइट मिलती है। यहाँ पर आप एक बढ़िया सोफ़ा वगैरह रख के एक सिटिंग अरेंजमेंट कर सकते हैं और you can enjoy your leisure time with your family and friends. इसमें आपको वेट पॉइंट का प्रोविज़न मिलता है। So this was all about basement. So now let me take you to the sample apartment which is built over three hundred square yard of area. बहुत ही प्यारा थ्री बी एच के इसमें निकल के आता है, डिसेंट साइज्ड रूम्स हैं। तो चलिए एक बार वो भी देख लेते हैं। So right now I am standing in front of this sample apartment. मैं बाहर लॉबी में खड़ा हूँ जिसके कि दोनों तरफ आपको लिफ्ट्स मिलती है। उसके साथ साथ ही आपको uh, अपने प्राइवेट स्टेयर्स मिलते हैं, एक इस तरफ है एक उस तरफ है। सो आपके अपने प्राइवेट स्टेयर्स हो जाते हैं अपने अपार्टमेंट्स में जाने के लिए। अब मैं आपको uh, जो मेन गेट है उसको दिखाना चाहूँगा। That is made of hardwood, proper white gate है। इसमें जो आपको है डिजिटल लॉक की फैसिलिटी मिलती है जो कि आपके सिक्योरिटी फीचर्स को और ऐड ऑन करती है। इसके साथ साथ ही आपको वीडियो कॉलिंग की भी फैसिलिटी मिलती है जिससे कि आप अलाउ कर सकते हैं कि कौन आपके अपार्टमेंट में एंटर करना कर रहा है या आपको किसी को अलाउ करना है या नहीं करना है। सो ये आपकी सिक्योरिटी को और ज़्यादा एनहांस करते हैं। So let me take you inside the sample apartment and give you a quick round about this three B H K sample apartment.
सो सैम्पल अपार्टमेंट में एंटर करते ही फॉयर एरिया के राइट हैंड साइड में आपको मिलता है ये फर्स्ट रूम। अगर बात करते हैं इस रूम की तो ये डिसेंट साइज़ का रूम है जिसमें कि डेवलपर की तरफ से आपको लैमिनेटेड वुडन फ्लोरिंग मिलती है, we R V air conditioning मिलती है, वार्डरोब स्पेस का आपको एरिया मिलता है। आ, इसके साथ साथ ही आपको इसमें वॉशरूम अटैच मिलता है which comes with all the sanitary fittings of reputed brand. उसके साथ साथ ही इसमें आपको एक बालकनी का एक्सेस भी मिलता है। Let me show you. ये जो बालकनी है इसका एक्सेस आपको तीन जगह से मिलता है, first bedroom, living and dining area और master bedroom of this apartment. So ये आपकी मेन बालकनी होती है। इसके बाद मैं आपको लेके चलता हूँ लिविंग और dining area of this apartment.
With you, I can't be sad with you. Just take my hand and fly up through the dreams where the skies are so clear. With you, I wanna stay with you.
So right now I am standing uh, at the living and dining area of this apartment. अगर मैं यहाँ से आपको यहाँ का फ्लोर प्लान समझाऊँ तो राइट हैंड साइड में आपका मेन एंट्रेंस गेट है और उसके लेफ्ट हैंड साइड में ही घुसते ही आपको एक रूम मिलता है। uh, मेरे लेफ्ट हैंड साइड में ये आपका लिविंग एरिया है, राइट हैंड साइड में आपका डाइनिंग एरिया और उसके साथ साथ kitchen आता है। एक छोटा सा आपको एरिया मिलता है जिसको आप एज ए स्मोकिंग एरिया भी यूज़ कर सकते हैं। साथ में ही एक और बेडरूम आता है, बेडरूम नंबर टू, और मेरे लेफ्ट हैंड साइड में आपको यहाँ पर बेडरूम नंबर थ्री जो कि आपका मास्टर बेडरूम भी है वो मिलता है। तो ये था इसका फ्लोर प्लान। अब बात करते हैं लिविंग और डाइनिंग एरिया की। सो, अगर बात करते हैं इस अपार्टमेंट के लिविंग और डाइनिंग एरिया की, तो इस अपार्टमेंट के हिसाब से जो लिविंग और डाइनिंग एरिया है उसका बड़ा ही डिसेंट साइज़ है। इसमें आपको बालकनी का एरिया मिलता है, बालकनी एक्सेस मिलता है आपको लिविंग और डाइनिंग एरिया से, और राइट हैंड साइड में भी एक छोटा सा एक्सेस मिलता है, बालकनी, छोटी सी बालकनी है जिसको कि आप एज ए स्मोकिंग पॉइंट भी यूज़ कर सकते हो। अगर बात करते हैं इसमें कि आपको डेवलपर की तरफ से क्या मिलता है, तो इस लिविंग और डाइनिंग एरिया में आपको इंपोर्टेड मार्बल फ्लोरिंग मिलती है, we R V air conditioning मिलती है। सो, ये है बालकनी आपकी जो कि तीन जगह से एक्सेस होती है, जैसे मैंने पहले बताया, बेडरूम नंबर वन, लिविंग और dining area of this apartment along with master bedroom. इस बालकनी की जो बात है, सबसे ख़ास बात वो है कि ये बालकनी अगर आप देखोगे तो ये आपका जो है स्ट्रक्चर के अंदर का ही हिस्सा है। नॉर्मली आप दूसरे अपार्टमेंट्स में देखोगे तो बालकनी जो है आपके स्ट्रक्चर के बाहर आती है, लेकिन इस जो अपार्टमेंट के अंदर है बालकनी आपके स्ट्रक्चर के अंदर है। तो ये कहीं ना कहीं आपकी प्राइवेसी को मेंटेन करती है, जो कि एक बहुत ही एडवांटेजेस पॉइंट है जिनको कि अपनी प्राइवेसी बहुत ज़्यादा पसंद है। उसके साथ साथ ही इसमें अगर आप इसकी रेलिंग देखोगे तो इसमें जो रेलिंग है आपको टफन ग्लास और स्टील रेलिंग मिलती है, जो कि एक पॉइंट एक मीटर हाई है, जो कि आपके बच्चों की सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए Birla Estate ने इस तरह का यहाँ पे यूज़ किया है। तो ये भी कहीं ना कहीं एक एड ऑन पॉइंट है अगर सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो। अब मैं आपको दिखाता हूँ इस अपार्टमेंट का kitchen area. सो, ये है kitchen area. Squarish आपको kitchen मिलता, डिसेंट साइज़ है इस अपार्टमेंट के हिसाब से। किचन आपको फुली मॉड्यूलर किचन मिलता है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, एज it is kitchen आपको मिलता है। बस जो ये फ्रिज है ये आपको नहीं मिलता। अदर देन this जैसी भी चीज़ें आप अंदर देख रहे हो इस किचन के अंदर सारी चीज़ें आपको मिलती है। इसमें आपको डबल सिंक मिलता है, मार्बल का आपको टॉप मिलता है, आपको lower cabinets upper cabinets proper मिलते हैं। अच्छी क्वालिटी का इसमें आपको फर्नीचर यूज़ किया गया है, वुड जो की गई है अच्छी क्वालिटी की वुड है इसमें। उसके साथ साथ ही आपको यूटिलिटी एरिया भी मिलता है, जहां पर जैसे बाहर वॉशिंग मशीन रखी है इस तरह से आप वॉशिंग मशीन के लिए इस एरिया को यूज़ कर सकते हो। सो, ये था किचन एरिया इस अपार्टमेंट का। Let me show you the second bedroom of this sample apartment. So before we move to the second bedroom of this apartment, ये एक वो छोटा सा जो एरिया था, बालकनी एरिया the जिसके बारे में बात कर रहा था कि जिसको आप एज ए स्मोकिंग पॉइंट भी यूज़ कर सकते हैं। एक डिसेंट साइज़ एरिया है, जैसे भी आप इसको यूज़ करना चाहो आप यूज़ कर सकते हो। इसके साथ साथ आपको इसकी वजह से एक प्रॉपर cross ventilation मिलता है इस अपार्टमेंट में। सेकेंड अपार्टमेंट के साथ जो आपका वॉशरूम था वो आपको बाहर दिया गया है, जिसको कि आप as a common washroom भी यूज़ कर सकते हो। अगर कोई गेस्ट वगैरह आपके आते हैं तो आप उनके लिए भी एज ए कॉमन वॉशरूम इस एरिया को यूज़ कर सकते हो। और ये है second bedroom of this sample apartment. Again decent size आपका बेडरूम निकल के आता है। डेवलपर की तरफ से आपको इसमें लैमिनेटेड वुडन फ्लोरिंग मिलती है, आपको V R V air conditioning मिलती है। V R V air conditioning आपको पूरे अपार्टमेंट में ही मिलती है। और ये है आपका बालकनी एरिया, जो कि प्राइवेट बालकनी है इस रूम के लिए। सो, ये है बालकनी जो कि आपको इस बेडरूम के साथ अटैच मिलती है। फुली प्राइवेट बालकनी है, इसका एक्सेस सिर्फ और सिर्फ आपको इसी रूम से ही मिलता है। सो, इस रूम के बाद let me show you the master bedroom और final bedroom of this sample apartment.
सो bedroom में एंटर करते ही ये है आपका ड्रेसिंग एरिया। आपको वॉक इन क्लोजेट मिल जाता है यहाँ पर, डिसेंट साइज़ का क्लोजेट है और इसके साथ साथ ही आपको अटैच्ड वॉशरूम मिलता है which is fully fitted with sanitary और बाथ फिटिंग्स। इसमें आपका बाथ एरिया जो है आपको सेपरेट करके दिया गया है, जिसमें कि आप ग्लास का पार्टीशन लगा सकते हैं। ये जो ग्लास का पार्टीशन है ये आपको इसमें नहीं मिलता है, वो आपको लगाना पड़ेगा। बट उसके अलावा जो भी आप इसमें देख रहे हो वो सारी चीज़ें, वो सारी फिटिंग्स आपको मिलती है डेवलपर की तरफ से। सो, अब मैं आपको दिखाता हूँ master bedroom. This is the third and final bedroom of this sample apartment. इस रूम में भी अगेन लैमिनेटेड वुडन फ्लोरिंग मिलती है, V R V air conditioning मिलती है और ये है आपका एक्सेस बालकनी के लिए, जैसे कि जो कि आपका लिविंग हॉल से भी है और फर्स्ट बेडरूम से भी है। So this was the final bedroom of this apartment. So now let me show you the terrace area. So अब मैं हूँ टेरेस एरिया पे। आ, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे पहुँचने के लिए आपको स्टेयरकेस मिलते हैं, दो दो आपको लिफ्ट्स मिलती है, एक मेरे राइट साइड में है, एक मेरे लेफ्ट हैंड साइड में है। जिस तरह से बेसमेंट में आपको दो एरियाज़ मिलते हैं, the same way आपको यहाँ पर दो टेरेसेस मिलते हैं। The reason यही है कि एक एक फ्लोर पे आपके दो अपार्टमेंट्स मिलते हैं। तो अगर टेरेस की हम बात करें तो टेरेस को दो हिस्से में डिवाइड किया गया है। पहला गेट आपको यहाँ पे मिलता है, जो ये आप देख रहे हो, ये आपका टेरेस एरिया सेपरेट किया गया है मेन टेरेस से। यहाँ पर आपके एसी यूनिट्स लगेंगे। यहाँ का जो एक्सेस होगा वो सिर्फ और सिर्फ मेंटेनेंस वालों के पास होगा। तो जो आपका अपना एरिया है टेरेस का वो आपका बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं होगा, यहाँ पर कोई भी आपके अलावा एक्सेस नहीं कर पाएगा। सो, ये कहीं ना कहीं ऐड ऑन करता है सेफ्टी फीचर्स को। अगर बच्चे ऊपर खेल रहे हैं तो एसी की यूनिट्स अगर आसपास ही रखी हुई है तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा रिस्क रहता है, तो उस रिस्क को बिल्कुल ख़त्म किया है Birla Estate ने एक अलग एंट्रेंस दे के और टेरेस को अलग करके जहाँ पर एसी यूनिट्स रखी गई है। तो एक बार मैं आपको टेरेस दिखाता हूँ कि कितना ही कितना अच्छे से इस टेरेस को यूज़ किया गया है। सो, ये है टेरेस एरिया इस अपार्टमेंट का। बहुत ही अच्छा टेरेस एरिया है, साइज़ भी डिसेंट है। आप देखिए बिल्डर ने किस तरह से इस टेरेस का यूज़ किया है। प्रॉपर आपको यहाँ पे आ, आ, ग्रास यूज़ की गई है, आ, सिटिंग अरेंजमेंट्स बनाई गई है। The same way you can use it. आप यहाँ पे बारबेक्यू ऐड कर सकते हो, कैसे भी आप इस चीज़ को यूज़ करना चाहो, इस टेरेस एरिया को यूज़ करना चाहो आप कर सकते हो। इसको बहुत ही ब्यूटीफुली आप डिज़ाइन कर सकते हो। और ये है वो वाला टेरेस जो सेपरेट किया गया है ए सी यूनिट्स के लिए। यहाँ पर आपकी ए सी यूनिट्स रहेंगी। आप देख सकते हो कि उसका और इसको बिल्कुल ही अलग किया गया है, तो अगर आपके बच्चे ऊपर खेल रहे हैं तो वो चांस में नहीं है कि वहाँ पे पहुँच जाए। तो सेफ्टी फीचर्स का पूरी तरह से ख्याल रखा गया है इस अपार्टमेंट के ऊपर। और जो ये वाला एरिया है आपका, वहाँ पे आपका ओवरहेड टैंक आएगा, जो मैंने आपको फायर सेफ्टी में आ, बताया था। अब बात करते हैं लोकेशन की। Birla Navya is located in sector sixty three A on Golf Course Extension Road of Gurgaon. That is hardly one point five kilometer away from main extension road and two kilometers away from main golf course road. और जहाँ पे कि आपको नियरेस्ट जो मेट्रो स्टेशन है पचपन छप्पन का मेट्रो स्टेशन मिलता है, जो कि हार्डली यहाँ से दो से ढाई किलोमीटर पे ही होता है। इसके अलावा जो भी आपके टॉप लेवल के स्कूल्स हैं, Saint Xavier, D P S, Heritage, सारे स्कूल जो है यहाँ से दो सौ से तीन सौ मीटर के डिस्टेंस पर ही है। Hospitals, hotels, retail market, commercial office spaces, सारी चीज़ें आपको बिल्कुल पास में ही मिलती है। तो location is one of the best location for buying any residential और कमर्शियल प्रॉपर्टी। अगर मैं आपको दिखाऊं, जो ये वाला एरिया है जो आप ये देख रहे हो, ये सारा दृशा पॉकेट है, जहां पर कि अठारह प्लॉट्स पर बहत्तर फ्लोर्स पहले ही लॉन्च किए थे दो हज़ार बीस के अंदर, जो कि सोल्ड आउट हो चुके हैं, जिनके की कंस्ट्रक्शन ऑलमोस्ट स्टार्ट हो गई है। उसी के साथ साथ ही जो नए ग्यारह फ्लोर्स हैं उसकी जो लोकेशंस आपकी रहेगी, वो जो ऑफिस बना हुआ है, एक रो यहाँ पे आएगी, एक रो उस तरफ आएगी और एक रो उस तरफ आएगी। तो यहाँ पे आपकी फ्लोर्स निकल के आएंगे और बीच में आपको एक बहुत ही बड़ा ग्रीन पार्क एरिया भी निकल के आता है। अब अगर वीडियो में आप एक स्ट्रक्चर जो उधर बना हुआ है वो भी बिरला ग्रुप की अपकमिंग पॉकेट है, जहां पर आपको थ्री पॉइंट फाइव और four point five B H K के ऑप्शंस मिलते हैं। उसकी भी जो लॉन्चिंग है maybe within one and half month हो जाए, तो वहां पर भी अगर आप if you are looking for a bigger sizes, वो भी आपके लिए एक ऑप्शन निकल के आता है। लोकेशन की बात करें तो आपको बीच में जो आपकी एंट्री है वो दृशा पॉकेट के लिए हो चाहे उस वाली पॉकेट के लिए हो, बीच में आपको चौरासी मीटर की सेक्टर रोड लगती है जहां से आपकी इस प्रोजेक्ट के लिए एंट्री होती है। तो जो एंट्री भी है वो भी आपकी मेन सेक्टर रोड से ही है, जो कि आपकी लोकेशन को और ज़्यादा एनहांस करती है और ज़्यादा प्रीमियम बनाती है। So this was all about Birla Navya's upcoming floor, जो कि दृशा पॉकेट में आ रहे हैं with the specifications of three B H K. So if you are having any query regarding Birla Navya, you can contact us on the numbers mentioned on this YouTube video screen. और इसके साथ साथ ही I would like to request you कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, सो that कि इस तरह की इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ जब भी हम अपलोड करें यूट्यूब पे तो तुरंत आपके पास पहुंच जाए। और उसके साथ साथ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना भी ना भूलें। Thank you very much for your time.